जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका E-LEARNING CLASSES में। आज हम बेल्ट्रॉन से जुड़ी हुई एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आप तक लेकर आए हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी उन तक भी पहुंच सके। तो आज हम बात करने वाले हैं बिहार में जारी एक लेटर के बारे में, जिसे बिहार की उप मुख्यमंत्री रेणु देवी जी ने जारी किया है, जो कि बेल्ट्रॉन से संबंधित है। और इसे लिखा है रेणु देवी जी ने श्री तारकिशोर प्रसाद, जो कि बिहार के दूसरे उप मुख्यमंत्री हैं। इसका पत्रांक है 45 और इसे लिखा गया है आज ही, यानी कि 8 जनवरी 2021 को। रेणु देवी जी उप मुख्यमंत्री होने के साथ साथ पंचायती राज विभाग की मंत्री भी हैं। ठीक है, अब देखिए इस पत्र में क्या लिखा गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप पढ़ रहे हैं कि बेल्ट्रॉन के माध्यम से बिहार सरकार के सभी विभागों या निदेशालयों एवं क्षेत्रीय कार्यालयों में कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटरों या प्रोग्रामरों या आईटी बॉयज से प्राप्त आवेदन पत्र मूल रूप से संलग्न किया जा रहा है। जैसा कि आपको पता है कि आज एक अशोभनीय घटना पटना की धरती पे फिर से घटी है। बेल्ट्रॉन भवन के बाहर अपनी जायज़ मांगों के लिए आंदोलनरत बेल्ट्रॉन अभ्यर्थियों पे कायराना हमला किया गया है। पुलिस प्रशासन द्वारा उन्हें दौड़ा दौड़ा के लाठीचार्ज किया गया है। हम इसकी पुरजोर भर्त्सना करते हैं। हम इस कृत्य की उच्च स्तरीय जांच की मांग करते हैं और मांग करते हैं बिहार सरकार को कि इस तरह से निहत्थे बेरोजगार युवाओं पे कहर ना ढाए, जिन्होंने अपनी मेधा, अपनी प्रतिभा के आधार पर आपसे आपकी परीक्षा को पास किया है और इसके बावजूद भी आप उन्हें दर दर भटका रहे हैं, बेवजह बेमतलब से उन्हें इस तरह से तड़पा रहे हैं और इतना लंबित करके उन्हें दौड़ा दौड़ा के मार रहे हैं, वो भी उनकी जायज़ मांगों को लेकर। आप अपने भ्रष्टाचार को, अपने निकम्मेपन, जाहिलपन, अपने काहिली को छुपाने के लिए इस तरह से युवाओं पे अत्याचार नहीं कर सकते। हम इसकी पुरजोर भर्त्सना करते हैं। आगे देखिए दोस्तों, आ, इसका एक और भी इफेक्ट आया है कि ये घटना घटने के बाद अभ्यर्थियों द्वारा एक पत्र उप मुख्यमंत्री श्रीमती रेणु देवी जी को सौंपा गया है, जिसके आधार पर उन्होंने यह पत्र बिहार के दूसरे उप मुख्यमंत्री श्री तारकिशोर प्रसाद जी को लिखा है, क्योंकि तारकिशोर प्रसाद जी बिहार सरकार में उप मुख्यमंत्री के साथ साथ आईटी मिनिस्टर भी हैं, जिनके अंतर्गत बेल्ट्रॉन विभाग आता है। तो देखिए इसमें लिखा है उन्होंने आगे कि प्राप्त आवेदन के पत्रानुसार प्रशासी पदवर्ग समिति के दिनांक 26 अगस्त 2020 की बैठक में लिए गए निर्णय के आलोक में भवदीय अपने स्तर से शीघ्र नियमानुसार क्रियान्वयन करने हेतु संबंधित को आदेशित करना चाहेंगे। और उन्होंने यहाँ पे अपना हस्ताक्षर किया हुआ है। रेणु देवी, आठ एक दो हज़ार बारह, उप मुख्यमंत्री बिहार। तो ये जानकारी हमें अभी प्राप्त हुई है और हम ये आप तक पहुंचा रहे हैं। एक बार फिर हम पटना की धरती पे beltron bhawan के बाहर जिस तरह का कृत्य पुलिस प्रशासन द्वारा किया गया है उसके लिए हम बहुत ही मतलब दुखी हैं और हम इसकी पुरजोर भर्त्सना करते हैं। धन्यवाद। आगे भी आप हमारे साथ बने रहें।